नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Shan fashion designer में। दोस्तों आज हम आपको एक बहुत ही खूबसूरत स्लीव डिज़ाइन बनाकर दिखाएंगे। ये हमने नॉर्मली स्लीव की कटिंग कर रखी है और इसे ऐसे खोलने के बाद हमने बीच से कट कर रखा है। इसमें हम आपको डिज़ाइन बनाकर दिखाएंगे। ये हमने थर्माकोल की पोटली बना रखी है। ये आपको हम एक पोटली बनाकर दिखा देते हैं। ऐसे कपड़ा लिया और ये हमारा रील का धागा है, इसे ऐसे लपेटकर इसे ऐसे कटिंग कर देंगे। ये हमारी पोटली बनकर तैयार हो गई है। इसे हम आपको बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन बनाकर दिखाएंगे। और ये हमारी नेट है, नेट का कपड़ा, इसे हमने ऐसे फोल्ड कर लेना है और लंबाई में जितनी भी ज़्यादा हमें फ्रिल चाहिए उतना इसमें हम जॉइंट लगा सकते हैं। ये हमने सत्ताईस इंच कपड़ा ले रखा है और ऐसे हमने दस इंच ले रखा है। इसे बीच से फोल्ड करने के बाद ये हमारा पाँच इंच रह जाएगा। दोस्तों ये डिज़ाइन हम आपको बहुत ही कम समय में और बहुत ही आसान तरीके से समझाएंगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें यहाँ पर एक एक इंच की दूरी पर निशान लगा लेना है, ऐसे। अब हम यहाँ पर अपनी एक एक करके पोटली लगाएंगे और इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने एक साइड बड़ी फिनिशिंग के साथ पोटली लगा दी है। अब हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर देंगे। और कटिंग करने के बाद ये हमारा जो दूसरा भाग है इसे ऐसे हम इसके ऊपर रख लेंगे। और रखने के बाद इस साइड से उस सिलाई के ऊपर ऊपर हम सिलाई लगाते हुए चले जाएंगे।
तो ये देखिए दोस्तों, हमने सिलाई लगा दी है और ऐसे हमारी पोटली बाहर आ गई है। अब इसके बाद हमें ऐसे यहाँ पर कन्नी की सिलाई लगा देनी है। हमने पोटली के ऊपर कन्नी की सिलाई लगा दी है। हमारी पोटली एक एक करके बहुत ही फिनिशिंग के साथ बाहर नज़र आ रही है। और अब हम आपको यहाँ पर फ्रिल लगा कर दिखाएंगे। ये हमारी नेट का कपड़ा है। ये हमने लंबाई में ऐसे एक कपड़ा जोड़ लिया है और जोड़ने के बाद हमारी फ्रिल ऐसे फोल्ड हो गई है। और ये हमारा कपड़ा काफ़ी लंबा है। आप फ्रिल के हिसाब से और कपड़े के हिसाब से इसमें कम या ज़्यादा भी कपड़ा जोड़ सकते हो। तो ये देखिए दोस्तों, हमने अपनी नेट को ऐसे डबल फोल्ड कर रखा है और इसे हम एक एक इंच की दूरी से उठाकर ऐसे यहाँ पर एक एक इंच की हम यहाँ पर फ्रिल डाल लेंगे इस प्रकार से। हमने अपनी फ्रिल तैयार कर ली है और एक्स्ट्रा फ्रिल को काट दिया है। ये हमारी फ्रिल बाजू के बिल्कुल बराबर है और अब हम इसे ऐसे अपनी बाजू के ऊपर रख लेंगे और ऊपर रखने के बाद यहाँ पर एक पैर की सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, सिलाई लगाने के बाद हमारी फ्रिल अटैच हो गई है और अब हम इस पर कन्नी की सिलाई लगा देंगे।
तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर कन्नी की सिलाई लगा दी है और इसी के साथ हमारी स्लीव बनकर तैयार हो गई है। इसे आप अपने बुरखे में, सूट में, ब्लाउज़ में, गाउन में, kameez में, कहीं पर भी आप इसे बहुत ही आसान तरीके से लगा सकते हो। तो ऐसे नॉर्मल ही अपनी स्लीव के हिसाब से ऐसे मोहरी बनाकर हम इसे मोड़ देंगे। और इसके बाद भी आपको हमारी इस वीडियो में कुछ भी सीखने में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करें और आपको हमारे डिज़ाइन कैसा लगा दोस्तों ये भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के आइकन को भी ज़रूर दबा लें, ताकि जब भी हम आपके लिए कोई भी नई वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा और आप हमारी हर नई वीडियो को सबसे पहले देख पाओगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। Thank you for watching.